बॉलेवर एक्टर शुषान सिंग राजपूत के करीबी दोस्त बताने वाले प्रोड्यूसर संदीप सिंग को लेकर नया सवाल सामने आया है जहां पर शुषान की पोस्ट माटम से लेकर अंतिम संस्कार तक संदीप हर जगा मौजूद थे तो इसके बाद खबरे आई थी कि संदीप लंबेवक्स से शुषान के कॉंटेक्ट में नहीं थे यहां तक की वो रिया चकरवरतियों शुषान के घरवालों से भी बात नहीं करते थे और ना ही उनका परिवाश संदीप को जानता था अब संदीप ने इस पर चुपी तोड़ते हुए एक चैट वाइरल की ह संदीप सिंग ने रविवार को शुषान सिंग के साथ हुई अपनी चैट को शेर किया इसके अलावा संदीप सिंग ने शुषान की बेहन और उनके जीजा के साथ हुई चैट को भी लोगों के सामने रखा संदीप ने कहा कि शुषान का परिवार उन्हें जानता है शुषान के साथ हुई बाच्चीत पर संदीप के 5 स्क्रीन शॉट शेर किये ये नवंबर 2016 और जून 2018 के है 2016 वाली चैट में शुषान संदीप से कहते हैं कि मेरे पास ऐसे दोस नहीं है जो मेरे साथ होने चाहिए लेकिन ऐसा भी नहीं है कि मेरे पास सेफ शेटी है और तम्हारा भी हमेशा स्वागत है भाई इसके इलावा 2018 की चैट में शुषान्त और संदीप मिलने की बात करते हुए दिखाई दिये इसमें शेर करते हुए संदीप सिंग ने लिखा कि माफ करना भाई मेरी चुपी ने मेरी 20 साल की इमेज और परिवार को टुकडों में तोर दिया मैं इस बात से अंजान था कि आज के जमाने में दोस्ती का एक प्रमान पत्र देना जरूरी होता है आज मैं अपनी इस पर्सनल चैट को शेर कर रहा हूँ पबलिकली क्योंकि हमारे बीच की दोस्ती को साबित करने का अब यही आखरी उपाय है इसके अलावा संदीप सिंग ने 14 जून को लेकर एक नोट भी लिखा उन्होंने लिखा कि जिस दिन शुशान की बोड़ी उन्हें घर पर मिली थी संदीप ने लिखाए कि 14 जून को जब मैंने आपके बारे में सुना तो मैं खुद को रोप नहीं पा रहा और दुखी होकर आपके खर पहुँच गया लेकिन मैं ये देखकर हैरान रहे गया कि वहां मिट्टू दीरी के अलावा कोई भी मौजूद नहीं था मैं अब भी सोच रहा हूँ कि क्या उस दुख की घड़ी में आपकी बहन के साथ खड़े होकर मैंने कुछ कलत किया या मुझे आपके दूसरे दोस्तों के आने का इंतजार करना चाहिए था संदीब सिंग ने तीसरे पोस्त में शुषान की दीदी मीतू सिंग और जीजा से हुई बाचीत को शेर किया ये चैट शुषान के हाथसे के बाद 15, 17, 21 जून और 1 जुलाई की है इन चैट्स में संदीब और शुषान की बहन के बीच प्रेस नोट को लेकर बाचीत हुई ये प्रेस नोट शुषान के अंतिन संसकार के लिए है इसके अलावा मीतू और संदीब के बीच बाचीत हुई मैं दोनों के देट्स अचुकेट और एम्बिलन्स की पेमिन्ट होने की बात भी करते हुए नजर आ रहे है इसे भी शेयर करते हुए संदीब सिंग ने लिखाए कि हर कोई कह रहा है कि आपका परिवार मुझे नहीं जानता हाँ ये सही है कि मैं कभी उनके परिवार से नहीं मिला क्या भाई के अंतिन संसकार को पूरा करने के लिए इस सहर में अकेली दुखी बेहन का मलत करना ये मेरी कलती है एम्बिलेट्स ड्राइवर के इस स्टेट्मेंट के बाद मैं उन आटकलों को खत्म करना चाहता हूँ कि मैं उससे क्यूं बात कर रहा था नेक्स नाइन लाइब से रजनी के रिपो